दोस्तों यहाँ पर इन्होंने सिर्फ Movies Upload करके $2600 की अर्निंग मिनिमम कर लिया है, जो कि हमारे इंडियन करेंसी में होता है दो लाख चौदह हजार रुपए। एंड यहाँ पर आपको दिखाने के लिए मैंने भी एक मूवी अपलोड किया था एंड यहाँ पर ना तो कोई कॉपीराइट स्ट्राइक है ना ही कोई कॉपीराइट क्लेम, यानी कि चैनल मोनेटाइज भी होगा एंड इससे मैं अर्निंग भी करूंगा। एंड ये सारा प्रोसेस आपको भी सिखाऊंगा। जी हाँ, इस Video में आपको फुल सिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप Movies Upload करके अर्निंग करने वाले हो एंड जैसे उन्होंने अर्निंग किया आपकी अर्निंग जो है उनसे थोड़ा सा ज्यादा ही होगा, क्योंकि दोस्तों उन्होंने जिनका अर्निंग मैंने आपको दिखाया, अभी मैं आपको ले जाकर क्लियर सब कुछ दिखाने वाला हूं, लेकिन जिनका अर्निंग मैंने आपको दिखाया वो उन्होंने सिर्फ YouTube पे काम किया था, उन्होंने सिर्फ YouTube पे वीडियोस अपलोड किए थे। लेकिन आप इसी चीज को Facebook में भी कर सकते हो। सिर्फ एक मूवी को एक बार एडिट करो एंड उसी को YouTube में एंड उसी को Facebook में अपलोड करो। दोस्तों एडिटिंग का प्रोसेस ऐसा होगा कि आपको ना तो वहां पर कॉपीराइट क्लेम आएगा, ना तो कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। एंड इसकी मदद से आप जो है काफी अच्छा वहां पर अर्निंग दोस्तों करने वाले हो। एंड ऑफ कोर्स अगर कॉपीराइट क्लेम ना आए, कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए, तो जो अर्निंग होगा वो तो आप ही का होगा। एंड हाँ, क्या ये चैनल मोनेटाइज होगा, ये एक काफी अच्छा सवाल है, तो इसका जवाब भी आपको मैं इसी Video में देने वाला हूं विद प्रूफ। ऐसा नहीं है कि मैं आपको जस्ट आइडिया दे रहा हूं कि देखिए ये है आइडिया एंड इससे आप काम करोगे, जी नहीं। अगर आप इस Video को कंप्लीट वॉच करते हैं तो मैं आपको विद प्रूफ दिखाने वाला हूं कि देखिए मैं अपने चैनल को मोनेटाइज भी करके दिखा रहा हूं। एंड दोस्तों अगर अर्निंग की बात करें तो अर्निंग कभी भी कम नहीं है। जी हाँ, $2600 यानी कि तकरीबन 2 Lakh रुपए सिर्फ मूवी को डाउनलोड करके थोड़ा सा एडिट करके अपलोड करने के लिए, इससे आसान तरीका शायद कुछ भी नहीं होने वाला है इंटरनेट पे अर्निंग करने के लिए। एंड यहाँ पर 2 Lakh YouTube के, 2-4 Lakh Facebook के। ऑफकोर्स Facebook में जो है दोस्तों वीडियोस और भी जल्दी वायरल होने वाली है, तो Facebook में भी आप ये सारा काम कर सकते हो। मतलब दोस्तों महीने के 5-6 Lakh आप इजीली अर्निंग कर सकते हो सिर्फ मूवी क्लिप्स को अपलोड करके। बाकी जो है इसमें आपका टाइम कितना लगेगा, आधा से 1 घंटा टाइम लगने वाला है। बाकी टाइम आप जितना भी काम कर रहे हो आप वो काम कर सकते हो। आप कोई और चैनल पे काम कर सकते हो, आप अगर जॉब वगैरह करते हो तो वो कर सकते हो। सिर्फ थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम आप इसको दे दो, बस यही आपका काम होगा। एंड ये जो प्रोसेस है वो सीख लो, फुल सीखना, क्योंकि अगर कहीं कुछ गड़बड़ कर दिया तो मेरे भाई कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा एंड वहां पर आपकी जितनी भी मेहनत थी, जितना भी आपका अर्निंग था वो लेके जाएगा ओरिजिनल कंपनी वाले। सो यहाँ पर जो चीज आपको सबसे पहले करना है वो है Video को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। एंड Video अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, Video को भी लाइक करना है। दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूं अपने कंप्यूटर स्क्रीन में। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों मैंने फुल मूवी अपलोड किया था, आप इसका लेंथ भी देख पा रहे हो। एंड यहाँ पर आप एक और चीज देख सकते हो कि इस Video में जो दोस्तों कुछ खास व्यूज नहीं आए। एंड उसका रीजन ये है कि ना तो मैंने कोई एसईओ किया था, ना कोई अच्छा टाइटल दिया था, ना ही कोई डिस्क्रिप्शन दिया था, टैग वगैरह कुछ भी नहीं दिया था, तो व्यूज आखिर आते कहां से, ये एक फैक्ट है। एंड यहाँ पर मैं आपको जस्ट ये दिखाना चाहता था कि हाँ यहाँ पर कॉपीराइट क्लेम जो है वो नहीं आया है। आप देख सकते हैं कि ये Video मैंने आजकल नहीं, 29 नवंबर को ये वीडियो मैंने अपलोड करके रखा था। एंड आज का जो डेट है दोस्तों, वो मैं आपको गूगल में ले जाकर दिखाता हूँ। ये देखिए today date and time and मैं इसको ओपन करता हूँ तो देख सकते हैं आज का जो डेट है दोस्तों, वो है 8 फरवरी 2023 एंड 5:45 पीएम अभी इस टाइम पर हो रहा है। दोस्तों, यहाँ पर एक चीज तो क्लियर हो गया कि हाँ, यहाँ पर आपको कॉपीराइट स्ट्राइक क्लेम कुछ भी आने वाला नहीं है, क्योंकि जब मुझे दो महीने में नहीं मिले तो शायद आपको भी नहीं मिलेगा। एंड अगर आपको मिल जाए तो वो आपका बैड लक है। लेकिन हाँ, ये सब जो चीज़ें होती है दोस्तों वो ऑटोमेटेड होती हैं। अगर मिलना होता तो मुझे मिल जाता, दस मिनट के अंदर ही ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। एंड दोस्तों इसके साथ जो है आप Facebook में भी देख सकते हैं कि मूवी सीन जो है, मैंने यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैंने मूवी सीन सर्च नहीं किया है, मैंने थोड़ा घुमा के सर्च किया है, इसकी वजह से मुझे जो है ये चीज़ें मिली है। देखिए यहाँ पर ये वाला जो मूवी है ये पंद्रह जनवरी को अपलोड किया गया था, तेरह हज़ार व्यूज है, अभी तक ये मूवी ब्लॉक नहीं हुआ। यानी कि दोस्तों इस तरह से आप अगर काम करोगे, आप देख सकते हैं नीचे नीचे जब अगर आप जाओगे तो हर एक वीडियो में दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा कि कोई भी क्लेम वगैरह नहीं है। जैसे दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं ये एक क्लिप है जो कि ऑफकोर्स कोई ओरिजिनल पेज ने इसे अपलोड नहीं किया था। पेज का नाम है Video A one eight one ऐसा कुछ, जो कि नौ घंटा पहले इन्होंने अपलोड किया एंड ऑलरेडी 45 के दोस्तों इसके व्यूज हो चुके हैं। एंड अगर मैं इनके पेज को ओपन करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इनके पेज में जो है दोस्तों मूवी सीन्स जो है वो बहुत सारे हैं एंड यहाँ पर व्यूज तो शो नहीं कर रहा है, वरना आपको व्यूज भी दिखा देता, लेकिन यहाँ पर व्यूज शो कर रहा है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो वीडियो है ये दोस्तों दो फरवरी को अपलोड किया गया था एंड इस पर 1.5 मिलियन व्यूज आ चुका है। ऑफ कोर्स यहाँ भी कोई क्लिप मतलब इस कॉपीराइट वगैरह नहीं है। यहाँ पर ये 27 जनवरी को अपलोड किया गया था जिस पर 1.4 मिलियन व्यूज हैं। एंड ऐसे ही लाखों चैनल्स हैं जो कि दोस्तों काफी ज्यादा अर्निंग कर रहे हैं, लाखों पेजेस है Facebook में जो बहुत ज्यादा अर्निंग कर रहे हैं सिर्फ मूवी क्लिप्स को अपलोड करके। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हो तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करो, फुल वॉच करो, मैं आपको एडिटिंग के साथ सब कुछ दिखाने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले जो चीज आता है कि आपको आखिर अर्निंग होगा कैसे, जो सबसे पहला चीज है उसको लास्ट में बताएंगे, क्योंकि पहले एडिटिंग वगैरह आपको दिखाना होगा, वीडियो डाउनलोड मतलब कि कहां से आप क्लिप्स उठाओगे, कैसे काम करोगे, वो सारी चीजें दिखाना और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आप जो है अर्निंग की तरफ बढ़ पाओगे। तो सबसे पहले जो है दोस्तों आपको किस तरह के मूवीज लेने हैं। दोस्तों यहां पर मैंने आपको जितने भी मूवीज दिखाए, चाहे मैंने खुद जो अपलोड किया था वो वाला या फिर जितने भी आपने देखे, वो सारे मूवीज में एक चीज कॉमन था कि आपने नोटिस किया कि वो सारे मूवीज जो थे वो दोस्तों साउथ के थे, यानी कि हिंदी के नहीं थे, बॉलीवुड के नहीं थे। हिंदी वर्जन में डब जरूर था लेकिन वो हिंदी नहीं था। तो दोस्तों यही चीज आपको भी करना है, आप जो करोगे वो हिंदी वीडियो मतलब हिंदी वर्जन में डब होगा लेकिन दोस्तों वो हिंदी नहीं होगा। एंड अगर आपको कोई अलग जो है रीजनल लैंग्वेज है, जैसे कि मेरा है बंगाली, तो अगर आपका कोई रीजनल लैंग्वेज है, कुछ और लैंग्वेज है, उस लैंग्वेज में जो मूवीज होती हैं आप उनको भी क्लिप्स करके अपलोड कर सकती है। ध्यान दे, मैं आपको फुल मूवी अपलोड करने के लिए नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि इसके दो रिस्क है। एक तो फुल मूवी में जल्दी क्लेम आ सकता है, दूसरा जो है आप फुल मूवी क्यों अपलोड करोगे। जब मान लेते हैं कि अगर आपने एक फुल मूवी अपलोड कर लिया तो उस पर कितने ही एड्स चलेंगे, तो वहां पर जो अर्निंग होगा दोस्तों, अगर आप उसी मूवी को 10-20 पार्ट्स में डिवाइड करोगे तो आपको आपके चैनल पर जो है, आपके पेज पर जो है वो रीच भी ज्यादा होगा एंड उसके बाद दोस्तों जो है आपका अर्निंग भी उतना ही गुना होगा। तो दोस्तों ऑफकोर्स आप जो भी अपलोड करोगे वो मूवी क्लिप मतलब आप हिसाब से अपलोड करना, छोटे-छोटे पार्ट्स अपलोड करना, बड़े मूवीज अपलोड मत कर देना, फुल मूवीज अपलोड मत कर देना। एंड यहाँ पर दोस्तों एडिटिंग को थोड़ा सा सीखना होगा। एडिटिंग आप कैसे सीखोगे तो दोस्तों सबसे पहले आपको अच्छे साउथ वाले मूवीज जो है वो फाइंड करनी है एंड वो आपको कहां से मिलेगा, वो आपको YouTube से ही मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों यहां पर एक चीज और देखने लायक है कि क्या मैं जो मूवी डाउनलोड कर रहा हूं क्या इस पे कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक आ सकता है। इसका सोल्यूशन हमको मतलब हमें ये अपलोड करने से कैसे पता चलेगा अपलोड करने से पहले, क्योंकि अगर मान लीजिए मैंने एक मूवी डाउनलोड किया, उस पर बहुत सारा मेहनत किया एंड फिर मैं उसको अपलोड कर रहा हूं, तो उसके बाद दोस्तों अगर क्लेम आ गया तो मेरा जो मेहनत था वो बेकार हो जाएगा, तो मुझे क्लेम नहीं चाहिए। एंड हाँ, copyright claim and copyright strike का जो फर्क है वो तो आपको पता ही है। क्लेम मतलब जो अर्निंग होगा वो कोई और ले जाएगा एंड स्ट्राइक मतलब वीडियो डिलीट एंड वहां पर अगर तीन चार स्ट्राइक भी आ गए तो आपका चैनल भी डिलीट। दोस्तों इसीलिए कॉपीराइट स्ट्राइक इन सब चीजों में नॉर्मली नहीं आता, क्लेम आता है तो वहां पर उस क्लेम को हमें दूर करना होगा, तभी जो है अर्निंग हमारा हो पाएगा। दोस्तों उस क्लेम को हम कैसे हटा पाएंगे वो भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले चलिए मूवी फाइंड कैसे करोगे वो देखते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर YouTube में आकर सर्च कर दिया साउथ मूवी एंड यहाँ पर आप जो देख रहे हो जैसे कि दोस्तों ये वाला जो चैनल है हमको यहाँ मतलब ये सारी चीजें हमको सिलेक्ट नहीं करनी है, हमको वो चीज लेनी है जो कि जिनके पास ये वाला टिक नहीं है, क्योंकि टिक है मतलब ये ऑफिशियल है दोस्तों एंड ऑफिशियल में हम काम नहीं कर सकते। ये देखिए यहाँ पर जो है इस पर 62 मिलियन व्यूज आया है एंड ये ऑफकोर्स ऑफिशियल नहीं है एंड ये वीडियो दो महीने पहले अपलोड किया गया था, ये एक फुल मूवी अपलोड किया गया था एंड इस पर दोस्तों आज तक ना तो क्लेम आया ना तो स्ट्राइक आया। तो आप इस चीज को कर सकते हो, मतलब ऐसा ऐसे पेजेस आपको फाइंड करने हैं जो कि ऑफिशियल नहीं है लेकिन बहुत दिन से इनके पेजेस पर मूवीज पड़े हैं। अब मैं इनके पेज को मतलब इनके चैनल को ओपन करता हूं एंड ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर आते हैं तो इन्होंने बहुत सारे ऐसे मूवीज अपलोड ऑलरेडी करके रख दिया है। अब दोस्तों ऑफकोर्स ये कोई ऑफिशियल पेज नहीं है तो आप इनके पेज को देखकर समझ सकते हैं क्योंकि पांच लाख ग्यारह हजार इनके सब्सक्राइबर्स हैं, ब्लू टिक अभी भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो भी वीडियोस अपलोड कर रहे हैं जाहिर सी बात है कि इनमें जो है कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक नहीं आएगा। ऐसे कुछ चैनल्स आपको फाइंड करने हैं क्योंकि देखिए अगर आप नीचे की साइड जाओगे तो यहां पर आप देख पाओगे कि ये कितने सारे मूवीज अपलोड करते हैं। जैसे अगर आप और नीचे जाओगे तो देखिए यहां पर तीन महीने से इस चैनल पर काम हो रहा है, ये देखिए यहां पर तीन महीने से सिर्फ काम हो रहा है, इसके बाद कोई भी वीडियोस नहीं है। एंड दोस्तों इन तीन महीने काम करके इन्होंने जो काम किया है वो आप देख सकते हैं कि इतने सारे मूवीज इन्होंने अपलोड कर दिए, पांच लाख से ज्यादा फॉलो सब्सक्राइबर्स इन्होंने गेन कर लिया। लेकिन ये सब करके इनका क्या फायदा अगर चैनल मोनेटाइज ना होता तो यहां से आप समझ सकते हो कि चैनल जो है वो मोनेटाइज होता है, यहां से अर्निंग होता है। तो आपको जो काम करना है वो ऐसे कुछ पेजेस फाइंड आउट कर लेनी है एंड फिर उन मूवीज को डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड आप कैसे करोगे वो दोस्तों मैं आपको यहां पर क्लियरली नहीं बता सकता क्योंकि जो है ये YouTube के फुल अगेंस्ट है। आप अगर ये जानते हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हो तो मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हो, वहां पर मैंने ये चीज़ क्लियर करके रखा है। दोस्तों यहाँ पर जब आप मूवी डाउनलोड कर लोगे तो इसके बाद हम, जैसे मैं एक, एक घंटे का मूवी डाउनलोड कर रहा हूँ, एक घंटा तीस मिनट ऐसा कुछ, अब दोस्तों उसको मैं क्लिप्स करूंगा, यानी कि अगर पाँच मिनट सात मिनट करके क्लिप रखता हूँ दोस्तों, वहां से मैं काफ़ी ईजिली आठ दस वीडियोस निकाल सकता हूँ। एंड अब उसके बाद हमें उन वीडियोस को अपलोड करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ट्रिक लगाना है जिसके जरिए आपका चैनल मोनेटाइज होगा, आपका पेज मोनेटाइज होगा, आपका पेज में अर्निंग होगा। दोस्तों एक चीज तो आप जानते हो कि अगर आप कुछ ऐसा करते हो, डाउनलोड एंड अपलोड करते हो तो आपका पेज मोनेटाइज नहीं होता है। जी हाँ, वहां पर आपका जो है सिंपल रीयूज कंटेंट आ जाता है कि अरे ये तो पहले से हमारे पास पड़ा है, तो उस केस में आपका पेजेस जो है, आपके YouTube चैनल्स जो है वो मोनेटाइज नहीं होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक छोटा सा ट्रिक लगाना है, उस ट्रिक का यूज करके आप जो है अपने पेज को, अपने चैनल को मोनेटाइज कर सकते हो। जी हाँ, YouTube से नहीं, थर्ड पार्टी से। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से अगर आप मोनेटाइज करते हो दोस्तों, वहां पर आपको काफी अच्छा अर्निंग होने वाला है। बिल्कुल ट्रस्टेड साइट है, बहुत सारे लोग आज की डेट में वो यूज करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एडिटिंग वगैरह दिखा देता हूं एंड उसके बाद बात करेंगे इस थर्ड पार्टी वेबसाइट की। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो मूवी है वो डाउनलोड हो चुका है। मैं इसको नीचे इस साइड कर लेता हूं एंड फिर यहाँ पर nineteen twenty into ten eighty करके रख लेता हूं। अब दोस्तों एक चीज अब देखिए, सबसे पहले जो है आपको जो काम करना है, अगर आप इसको YouTube पे अपलोड कर रहे हो या Facebook पे अपलोड कर रहे हो, आपको जो इसका फॉर्मेट चेंज करना है। यहां पर आप देख सकते हो एक आइकन है टीवी टाइप का, इस पर जो अगर आप क्लिक करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज प्रोजेक्ट एस्पेक्ट रेशियो। इस पर आप क्लिक करोगे एंड फिर एस्पेक्ट रेशियो में सिक्सटीन इस टू नाइन पे आप जब क्लिक करोगे तो देख सकते हो यहाँ पर वाइड स्क्रीन है एंड यहाँ पर one is to one Instagram है। जो ऊपर है दोस्तों वो है YouTube के लिए, नीचे वाला जो है Instagram एंड Facebook के लिए है एंड ये तीन नंबर में जो नाइन इस टू सिक्सटीन है वो है दोस्तों शॉर्ट्स के लिए। तो आप जहां पर अपलोड कर रहे हो वैसा यहां पर सिलेक्ट कर लेना। मैं यहाँ पर फिलहाल YouTube के लिए कर रहा हूं एंड इसको ओके कर रहा हूं। एंड अब दोस्तों यहां पर मैं जो है दस मिनट या पांच मिनट जो है कट करके रख लूंगा। तो चलिए यहां पर इसको कट कर लेते हैं एंड बाकी जो पोर्शन है उसको डिलीट कर देते हैं। एंड ये हमारा दोस्तों एक छोटा सा साढ़े चार मिनट का वीडियो हो चुका है। अब यहां पर दोस्तों देखिए वीडियो जो है वो नॉर्मल चल रहा है, लेकिन हमको ऐसे चलने नहीं देना। इस पर टच करेंगे एंड यहाँ पर क्रॉप पे क्लिक करेंगे एंड ओरिजिनल रेशियो यहाँ पर लिखा है, इस पर आप रख भी सकते हो या फिर अपना खुद का भी रेशियो आप देख सकते हो। मैं यहाँ पर कस्टम करता हूँ एंड अब इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ इस साइड से एंड थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ मैं इस साइड से, ताकि लोगो वगैरह जो है वो भी हट जाए एंड हमारा जो ये सीन है वो दोस्तों अलग हो जाए। एंड अब यहाँ पर ये चीज ऐसा लग रहा है, देखिए नीचे थोड़ा सा हमारे पास ब्लैक पोर्शन जो है वो आ गया है क्योंकि हमने कस्टम किया था। अब यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा नीचे के साइड कर लेता हूँ एंड इससे मेरा वीडियो थोड़ा और चेंज हो जाएगा। एंड इसके बाद दोस्तों मैं जाऊंगा यहाँ पर इफेक्ट्स वाला एक ऑप्शन है, इस पे जाऊंगा एंड मैंने काफी सारे इफेक्ट्स डाउनलोड करके रखे हैं, आपको इस तरह के इफेक्ट्स डाउनलोड करने हैं एंड आपको वो इफेक्ट्स यूज करने हैं जो आप अप्लाई करने के बाद मूवी में ज्यादा कुछ चेंज ना हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं इसको अप्लाई करता हूँ, देख सकते हैं आप मूवी के चारों तरफ जो है एक बॉर्डर टाइप का आ गया, लेकिन इससे मूवी देखने में कोई मतलब ऐसा नहीं है कि डिस्टर्ब हो रहा है, डिस्टर्ब नहीं हो रहा है। आपको ऐसे कुछ चीजें यहाँ पर डाउनलोड करके रख लेनी है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इसको दे दोगे तो देखिए यहाँ पर भी थोड़ा सा यहाँ पर डिस्टर्ब आपको लग सकता है, लेकिन दोस्तों बीच बीच में आप इसको डाल सकते हो। यहाँ पर रख दिया दो तीन सेकंड चलेगा। इस तरह से आप दोस्तों ये सारे चीजों को थोड़ा थोड़ा करके एडिट कर सकते हो ताकि वीडियो जो है वो ओरिजिनल फाइल से अलग हो जाए। जैसे यहाँ पर एग्जांपल के लिए आप एक और चीज मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिए यहाँ पर जो है अगर कोई मान लीजिए लव, यहाँ पर लव वाला आइकन है दोस्तों, अगर कोई लव सीन वगैरह है तो आप यहाँ पर सिंपल इसको डाल सकते हो एंड ये देखिए यहाँ पर इस तरह से आपको एनिमेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा। इस तरह से आपको यहाँ से फाइंड कर लेना है, बहुत सारे क्लिप्स यहाँ पर दोस्तों अवेलेबल है एंड इस तरह से आपको करके मूवी का जो ओरिजिनलिटी है उसको चेंज करना है, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। एंड इसके बाद जो एक स्पेशल काम आपको करना है वो है आपको ओपन कर लेना है canva dot com and इसके बाद मैं यहाँ पर सर्च करता हूं एंड स्क्रीन, तो देख सकते हैं मैंने सिर्फ एंड लिखा है एंड यहाँ पर एंड स्क्रीन आ गया। एंड दोस्तों अब यहाँ पर बहुत सारे एंड स्क्रीन टेम्पलेट्स हैं, मैं कोई भी फ्री वाला जो है डाउनलोड कर लेता हूं। इस पर मैं टच करता हूं, कस्टमाइज this template करता हूं एंड अब इसके बाद मैं इसको सिंपल डाउनलोड कर लूंगा, मुझे कस्टमाइज वगैरह करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको शेयर करता हूं एंड इसके बाद डाउनलोड करके इसको डाउनलोड कर लूंगा। तो यह रहा डाउनलोड एंड डाउनलोड पे क्लिक करके मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूं। एंड जब तक ये डाउनलोड हो रहा है तब तक दोस्तों आपको दिखा दूं, आपको चलाना है इस वाले वेबसाइट में। ये यहाँ पर ये जो वेबसाइट है इसको आप देख सकते हैं, इसका नाम है Syfonix, S Y F O N I X. आपको याद रखना होगा ये वेबसाइट, क्योंकि यही वेबसाइट आपको पैसे देने वाला है। एंड इसके बाद दोस्तों वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए log in and sign up का जो बटन है इस पर आपको सिंपल क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको अपना जो भी एड्रेस वगैरह है, मतलब नाम, वो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ साइन अप करके। एंड यहाँ पर देखिए ईमेल एड्रेस सबसे पहले लगेगा, उसके बाद first name, last name, password, password confirmation यानी कि पासवर्ड को दो बार देना होगा। पेमेंट आप कैसे लोगे, पेपल से लोगे या विनिमो से लोगे या बाद में करोगे, तो यहाँ पर मैंने पेपल कर दिया। यहाँ पर आपको पेपल का जो है ईमेल एड्रेस आपको देना है, जो आपका पेपल आईडी है। एंड इसके बाद दोस्तों करेंसी में आपको ये भी सिलेक्ट करना है कि आप कौन से करेंसी में पैसे लेना चाहते हो। आप यूएस डॉलर भी कर सकते हो, डॉलर करना ही हमारे लिए बेस्ट होगा। एंड साइन अप करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो profile, my tracks and earnings वगैरह बहुत कुछ है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको ये जो म्यूजिक है ये सुन लेने हैं, जो आपको अच्छा लगता है। पर बहुत सारे म्यूजिक अवेलेबल है। यहाँ पर जो म्यूजिक आपको अच्छा लगता है सिंपल गेट this track पे आपको क्लिक करना है एंड कोई भी म्यूजिक आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने क्लिक किया एंड देखिए यहाँ पर जो है ये डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ माई ट्रैक्स में एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो डाउनलोड किया वो यहाँ पर लिखा आ गया एंड इससे मैंने कितना अर्निंग किया वो भी यहाँ पर लिखा आ गया। एंड यहाँ पर आप नाम मिला सकते हो। देखिए यहाँ पर जो भी है Syfonix रिवियरा, शायद मैंने सही प्रोनाउंस किया, पता नहीं, यहाँ पर आप नाम यहाँ से मैच कर सकते हो। खैर अब वापस चलते हैं अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में एंड यहाँ पर अब तक हमारा एंड स्क्रीन भी डाउनलोड शायद हो गया होगा। जी हाँ, ये देखिए हमारा MP3 and end screen दोनों ही डाउनलोड हो चुके हैं। मैं इनको यहाँ पर रख लेता हूँ एंड अब इसको कट कर देते हैं। अब दोस्तों मैं एंड स्क्रीन को जो है वीडियो के एंड में लगा दूंगा। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर मैंने सॉरी म्यूजिक को ड्रैग कर लिया, यहाँ पर मैं एंड स्क्रीन को टच करूंगा एंड इसको यहाँ पर लगा दूंगा। दोस्तों यहाँ पर ये मुझे कंफर्म करना है कि ये जो एंड स्क्रीन में लगा रहा हूँ इसका साउंड म्यूट हो एंड ये कम से कम 10 से 15 सेकंड हो। यहाँ पर देखिए ये जो है 435 से स्टार्ट हो रहा है एंड 450 तक जा रही है, यानी कि दोस्तों 15 सेकंड है, मेरे लिए इनफ है। तो इसके बाद दोस्तों मैं जो म्यूजिक को है वो यहाँ पर लेके आऊंगा एंड यहाँ पर देखिए मैं म्यूजिक का कोई भी एक पोर्शन कट करता हूँ, यहाँ से इसको कट कर दिया एंड फिर दोस्तों म्यूजिक को मैं यहाँ पर एंड में भी कट कर दूंगा। एंड में लेके चलते हैं एंड यहाँ पर म्यूजिक पे टैप करते हैं एंड इसको कट कर देते हैं। हमारा काम हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर जो है हमको ये वाला जो हमारा फाइल है, ध्यान दे कि ये जो हमने किया ये वाला पोर्शन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला है, ठीक है। इसको आप मिस नहीं कर सकते, अगर इसको मिस कर दिया अर्निंग नहीं होने वाला। इसके बाद दोस्तों जो है हमको ये वीडियो एक्सपोर्ट कर लेना है, तो चलिए एक्सपोर्ट करते हैं एंड नाम लिख देते हैं साउथ मूवी एंड ऐसा ही कुछ नाम आप भी लिख सकते हो जब आप मूवी का टाइटल लिखने वाला हो। तो चलिए इसको एक्सपोर्ट करते हैं। और दोस्तों हमने यहाँ पर एंड स्क्रीन क्यों लिया एंड एंड स्क्रीन में इस तरह का म्यूजिक हमने क्यों ऐड किया। दोस्तों देखिए जैसे मैंने कहा था कि YouTube का जो रूल है कि आप नॉर्मली जो है दोस्तों वीडियो मूवीज को अपलोड करके अर्निंग नहीं कर सकते, वहां पर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। लेकिन हमने यहां पर एक म्यूजिक लिया। अब दोस्तों यहां पर एक ट्रिक है जो कि आप मतलब सुनकर बहुत अच्छा लगेगा शायद आपको, अगर आपको ऐसे अर्निंग करना पसंद आता है तो। दोस्तों ट्रिक वो है कि यहां पर जो म्यूजिक हमने देखिए ये जो मूवी है वो तो हमको कॉपीराइट क्लेम देने नहीं वाला एंड यहां पर हमको YouTube पैसे नहीं देने वाला। तो यहां पर हमने जो म्यूजिक लिया उस म्यूजिक पर कॉपीराइट है उस कंपनी का Syfonix, यानी कि वो जो ऑडियो है उस पर उस कंपनी का कॉपीराइट क्लेम है, यानी कि कॉपीराइट है। तो जब आप उस चीज को YouTube पे अपलोड करोगे तो वो कंपनी आके आपको कॉपीराइट क्लेम देगा। एंड कॉपीराइट क्लेम का क्या मतलब देखिए ऐड तो YouTube में चलता है, ये तो आपको पता है कि YouTube पर ऐड चलता है। आप कोई मूवी अपलोड कर रहे हो, कोई ऐसा वीडियो आप देख रहे हो जो कि कॉपीराइट क्लेम है, जिस पर कॉपीराइट क्लेम है लेकिन फिर भी उस पर ऐड चलते हैं। क्यों? क्योंकि उसके जो पैसे हैं वो उसके ओनर को जाएगा या फिर YouTube के पास जाएगा। दोस्तों यहां पर Syfonix जो है वो बीच में आता है। यहां पर वो क्या करता है, आपके वीडियो में एक चालाकी से कॉपीराइट क्लेम डाल देता है, क्योंकि आपने उनका वीडियो यूज किया, ऑडियो यूज किया, उनके ऑडियो के वजह से वो आपको देगा कॉपीराइट क्लेम कि आपने हमारा म्यूजिक लिया। अब YouTube के रूल्स के हिसाब से क्योंकि उन्होंने कॉपीराइट क्लेम दिया, अब अगर उस वीडियो में एड्स चलती हैं जो कि 100% चलने वाली है, हर एक वीडियो में दोस्तों एड चलती हैं, एंड यहां पर अगर उसमें एड चलती है तो उसका अर्निंग किसको जाएगा, उसका अर्निंग जाएगा Syfonix को एंड Syfonix उसकी अर्निंग जो है आपको दे देगा। लेकिन हाँ, वो फुल अर्निंग नहीं देगा, वो आपको देगा 50% 50% वो रख लेगा, क्योंकि दोस्तों ऑफकोर्स वो भी अर्निंग के लिए ही कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये है दिमाग, ये दिमाग लगाया गया है। एंड यहाँ पर इस तरह से आप अपने चैनल को मोनेटाइज तो कर सकते हो, लेकिन थर्ड पार्टी से, ना कि ओरिजिनल YouTube से, ठीक है। लेकिन अर्निंग दोस्तों काफी अच्छे आपके होने वाले हैं, थोड़ा सा टाइम आप इन्वेस्ट करोगे, अर्निंग दोस्तों बहुत तगड़ा होने वाला है। तो चलिए अब जो मूवी हमने बनाया उसको अपलोड करके देखते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ, अपलोड मूवी करता, अपलोड वीडियो करता हूँ एंड इसके बाद मैं चला जाऊंगा अपने डेस्कटॉप में। एंड दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको अपलोड भी करने लग गया हूँ एंड यहाँ पर मेरा 60% जो वीडियो है वो अपलोड भी हो चुका है, बस थोड़ा ही देर है अपलोड होने में। तो चलिए मेरा अपलोड कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पर चल रहा है प्रोसेसिंग हमारे वीडियो का एंड अभी फिलहाल मैं नेक्स्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पर ये नो not for kids करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। एंड यहाँ पर मैं कुछ चीजें अभी ऐड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी जस्ट आपको दिखाना है। प्राइवेट कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं एंड अब देखते हैं चलिए कि इस पर कॉपीराइट क्लेम वगैरह आया या नहीं। यहाँ पर दोस्तों ये पेंडिंग में पड़ा है तो अभी तक कॉपीराइट क्लेम हमें पता नहीं चलने वाला। चलिए इसके पेंडिंग को खत्म होने देते हैं एंड उसके बाद देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे वीडियो में हमने कॉपीराइट क्लेम जो है वो ले लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो म्यूजिक का नाम, यहाँ पर रिविएरा जो हमने डाउनलोड किया था वो वाला म्यूजिक एंड दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो लेंथ जो है वो भी 437 से लेकर 451 तक, यानी कि जब तक हमारा एंड स्क्रीन था तब तक हमें कॉपीराइट क्लेम मिल चुका है। यानी कि दोस्तों अब जस्ट वीडियो पब्लिश होने के देर है एंड जो भी अर्निंग होगा, जो भी रेवेन्यू होगा वो सब जाएगा Syfonix के पास एंड वो वो अर्निंग हमको दे देगा। लेकिन इससे पहले छोटा सा एक और काम हमको करना होगा एंड वो क्या है वो हमको दिखाता हूँ। देखिए हमको ये वाला जो वीडियो है इसको दोस्तों ओपन करना है एंड फिर इसका जो लिंक है इसको क्लिक कर, मतलब कॉपी करना है, ठीक है। एंड हम जाएंगे अब Syfonix पे एंड यहाँ पर जो म्यूजिक का नाम है इस पे क्लिक करेंगे एंड अब देखिए क्लिक करने के बाद add new link, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, ये चारों ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यूआरएल यानी कि जो हमने जो हमारा वीडियो का यूआरएल है उसको देना होगा एंड फिर इसको क्रिएट कर देते हैं। एंड अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये वाला वीडियो आ गया, यानी कि हमने बता दिया है कि इस वीडियो में आपके द्वारा कॉपीराइट क्लेम दिया गया है। अब यहां से जो भी अर्निंग होगा उसका 50% ये हमें को दे देंगे। तो दोस्तों अर्निंग तो आपको मिल जाएगा, लेकिन आपको अर्निंग मिलेगा कब वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो देखिए इनके फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर how do I monetize my post, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन है। इसके नीचे चलते हैं एंड यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है can I make a lot of money by monetizing through Syfonix, and यहाँ पर आंसर है कि हाँ आप बहुत सारा पैसा जो है वो अर्निंग कर सकते हो। एंड यहाँ पर हमारा मेन क्वेश्चन है how often I will get paid, यानी कि हमको हमारा पैसा जो है वो कब मिलेगा। तो एंड इसका आंसर उन्होंने दे रखा है we get paid quarterly from YouTube, TikTok, Facebook, Instagram are currently taking longer, यानी कि दोस्तों जो है हम तीन महीने में एक बार उनको पेमेंट मिलता है YouTube से एंड टिकटॉक से, Facebook इनको और देर करता है पेमेंट देने में, ठीक है। After receiving this payment we will issue payments into your PayPal और Venmo accounts. The payments will be reported on the my earnings page of your Syfonix account. यानी कि दोस्तों उनको उनका अर्निंग मिल जाने के बाद वो कैलकुलेट करेंगे कि आपने कितना वीडियोस अपलोड किया, आपका कितना अर्निंग हुआ। वो अर्निंग आपको वो पेपल में या भूल गया नाम कोई और जो सर्विस था उनका उस पर वो आपको दे देंगे। एंड यहाँ पर आपका अर्निंग जो है वो आप माई अर्निंग्स में चेक कर सकते हो। दोस्तों इसी तरह से थोड़ा सा चालाकी करके आप YouTube Facebook से काफी ज्यादा अर्निंग कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये Video अच्छा लगा होगा। अगर Video अच्छा लगा Video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, Instagram में फॉलो जरूर कर देना। इस Video में इतना ही, आपसे मिलेंगे अगले Video में।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.